नमस्कार साथियों, Sanskriti IAS के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं चंद्रशेखर। तो आज के सेशन में हम बात करने वाले हैं Digital Payment के बारे में। बजट 2023-24 में Digital Payment को बढ़ावा देने के लिए सरकार ने महत्वपूर्ण पहल की है। तो इससे संबंधित बातों को समझते हैं और उसके तकनीकी पक्षों को समझते हैं, क्या कुछ ज़रूरी है आपके एग्जाम के लिए। यहाँ पर ध्यान दें, केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा डिजिटल भुगतान प्रणाली को बढ़ावा देने के लिए 2600 करोड़ रुपए की एक प्रोत्साहन योजना को मंजूरी दी गई है। प्रोत्साहन योजना को मंजूरी दी गई है। यहाँ पर ध्यान रखेंगे, ये बैंकिंग कार्ड, यहाँ पर यूएसएसडी और एईपीएस, यूपीआई, ठीक है, मोबाइल वॉलेट, मतलब उससे संबंधित ये जितने भी पिक्चर आप लोगों को दिख रहे हैं, इन सबको मिला करके हम कह रहे हैं कि यह Digital Payment है। Digital Payment जिसमें भौतिक लेन देन नहीं हो रही है, आप डिजिटल माध्यम से, मोबाइल के माध्यम से, कार्ड के माध्यम से या फिर मोबाइल में ऐप के माध्यम से, वॉलेट के माध्यम से आप बिना किसी व्यक्ति के संपर्क में आए और बिना किसी उसके अकाउंट को जाने हुए आप साझा कर रहे हैं, मतलब हस्तांतरण कर रहे हैं, मनी ट्रांसफ़र कर रहे हैं या फिर भुगतान कर रहे हैं। तो Digital Payment से संबंधित इस इन बातों को समझने के बाद आगे बढ़े। यहाँ पर देखें योजना की मुख्य बातें क्या है, क्या-क्या कुछ योजना में बताई गई हैं। तो यहाँ पर कहा गया है कि बैंकों को ई कॉमर्स लेन देन को बढ़ावा देने के लिए वित्तीय प्रोत्साहन प्रदान करना इसका उद्देश्य है। यहाँ पर वित्तीय प्रोत्साहन करना और जो ई कॉमर्स है, दो बातें कही गई। ई कॉमर्स का मतलब जैसे आपने अमेजन या फ्लिपकार्ट का इस्तेमाल किया होगा पहले, बहुत पहले हो सकता है आपने स्नैपडील का इस्तेमाल किया हो, तो ये सभी कंपनियां, इनको संक्षिप्त रूप से हम ई कॉमर्स कंपनियां कहते हैं। तो ई कॉमर्स लेन देन को बढ़ावा देने के लिए या डिजिटली लेन देन को बढ़ावा देने के लिए ऐसा किया गया है। यूपीआई और रुपे लेन देन के लिए मर्चेंट डिस्काउंट रेट, जिसे एमडीआर की एमडीआर कहा जाता है, की कमी को देखते हुए बैंकों को अतिरिक्त फंड का भुगतान किया जाएगा। यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात यह है कि आप भुगतान करते हैं एक तो कार्ड से, दूसरा आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यूपीआई के माध्यम से, मोबाइल वॉलेट के माध्यम से, अन्य माध्यमों से आप पेमेंट कर रहे हैं। लेकिन जब आप कहीं पर किसी शोरूम में जाते हैं, वहाँ पर आप कुछ सामान परचेज करते हैं, सामान परचेज करने के बाद आप भुगतान करते हैं। तो भुगतान करने के तीन माध्यम हैं, या तो आप कैश में वहाँ पर भुगतान करें, दूसरा हो सकता है कि आप मोबाइल वॉलेट का प्रयोग करें और उसके माध्यम से भुगतान करें, स्कैन करके क्यूआर कोड, और तीसरा ये माध्यम है कि आपके पास कार्ड हो और कार्ड आपने वहाँ पर स्वाइप किया और फिर आपने पेमेंट किया। तो यहाँ पर बात ये की जा रही है कि यदि आपने अपने बैंकिंग कार्ड का प्रयोग करके और भुगतान किया है तो वहाँ पर कुछ चार्ज बैंक जो ये कार्ड जारी करता है, आपने देखा होगा कि एक कुछ इस तरह का माध्यम होता है जिसमें आप कार्ड को स्वाइप करते हैं, कार्ड स्वाइप करने वाली मशीन होती है।
जब आप भुगतान करते हैं तो जो व्यापारी है, मतलब जिस शॉप पर आप गए हैं, उस कार्ड को इस्तेमाल करने के लिए कुछ शुल्क बैंक द्वारा उस व्यापारी से लिया जा रहा है और लिया जाता है, उसी को कहा जा रहा है यहाँ पर एमडीआर, अर्थात मर्चेंट डिस्काउंट रेट। मतलब वो व्यापारी बैंक को भुगतान करता है, बैंक को देता है उस सेवाओं के बदले। अब इससे संबंधित बातों को देखें। इसके लिए कहा गया है कि मर्चेंट डिस्काउंट रेट की कमी को देखते हुए बैंकों को अतिरिक्त फंड का भुगतान किया जाएगा। इतने बड़े पैमाने पर यह हो नहीं रहा है, इसलिए यहाँ पर आ, उनको अतिरिक्त फंड देने की बात कही गई है। साथ ही ये भी कहा गया है एमडीआर वह शुल्क है, वही बातें यहाँ पर बताई गई हैं जो कार्ड से भुगतान स्वीकार करने वाले व्यापारी बैंक को चुकाते हैं। आपके पास कार्ड वाला मशीन है और कार्ड जहाँ पर आप कार्ड को स्वाइप करते हैं, आपने तो अपना कार्ड स्वाइप कर दिया, लेकिन वहाँ पर उस व्यापारी को उस भुगतान अर्थात लेन देन के बदले बैंक को कुछ शुल्क देना होता है, तो हम उसकी बात कर रहे हैं। साथ ही साथ इसमें और क्या बातें कही गई हैं, डिजिटल भुगतान क्या है, इससे संबंधित बातों को देख लें। डिजिटल डिवाइस का प्रयोग करके अर्थात mobile phone का प्रयोग करते हैं। पीओएस Point of Sale, जो आपने देखा होगा कि एक छोटा सा इंस्ट्रूमेंट होता है जिसमें आप कार्ड स्वाइप करते हैं, वो कहा जा रहा है Point of Sale, या computer, एक डिजिटल चैनल के माध्यम से आप कह सकते हैं संचार, मोबाइल वायरलेस डेटा का उपयोग करके एक भुगतान खाते से दूसरे खाते में मूल्य का हस्तांतरण किया जाता है। मतलब ए नामक व्यक्ति के खाते से डिडक्ट होता है और बी नामक व्यक्ति के खाते में ये पैसा ट्रांसफर हो जाता है या क्रेडिट हो जाता है, इसकी बात की जा रही है। इसमें बैंक हस्तांतरण, मोबाइल मनी और क्रेडिट, डेबिट और प्रीपेड सहित भुगतान के कई कार्ड इसमें शामिल होते हैं। जब कार्ड के माध्यम से हम पेमेंट की बात कर रहे हैं तो ये सारे मेथड इसमें, सारे कार्ड इसमें शामिल हैं, इनके माध्यम से भुगतान किया जाता है। साथ ही साथ यहाँ पर यह भी बताया गया है डिजिटल भुगतान का वर्तमान परिदृश्य क्या है, मतलब कितना हम आगे चल रहे हैं, कितनी वार्षिक वृद्धि हो रही है और लोग, लोगों का इसके प्रति रुझान कैसा है। रुझान कैसा है का मतलब लोग इसको अपना रहे हैं या नहीं अपना रहे हैं। तो यहाँ पर कहा गया है कि वार्षिक वृद्धि इसमें, यानी कि प्रतिवर्ष जो इसमें वृद्धि देखने को मिल रही है उनसठ प्रतिशत की वृद्धि देखने को मिल रही है Digital Payment के माध्यम में, ठीक है। साथ ही ये भी कहा गया है भीम यूपीआई लेन देन ने एक सौ छह, एक सौ छह प्रतिशत की वृद्धि हुई है। यहाँ पर ये तो कार्ड की बात हो गई, यहाँ पर कहा गया है भीम यूपीआई लेन देन में 106 प्रतिशत की वृद्धि हुई हो गई है, मतलब 100 से भी ज़्यादा वृद्धि इसमें देखने को मिली है। वर्ष 2020-21 में जो बताया गया है पाँच हजार पाँच सौ चौवन करोड़ की वृद्धि देखने को मिली है। साथ ही साथ ये भी कहा गया है 2021-22 में यह 8,840 करोड़ रुपए हो गया है पिछले वर्ष की अपेक्षा, यानी कि 2020-21 की अपेक्षा बढ़कर के 2021-22 में इतना हो गया 8,840 करोड़।
साथ ही ये भी कहा गया है कि कोविड 19 के दौरान यह बहुत ज़्यादा कारगर रहा है। क्योंकि कोविड 19 एक ऐसी बीमारी है जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलती है, मतलब संपर्क में आने पर फैलती है। आप उसे कह सकते हैं कि कम्युनल डिजीज़ है, जो आप उसको ऐसे भी समझ सकते हैं कि यह संपर्क के माध्यम से एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में ज़्यादा तेज़ी से फैलता है, संक्रामक बीमारी है। स्वाभाविक सी बात है कि इस समस्या के समाधान में और इस इन सभी गतिविधियों के दौरान, मतलब कोविड 19 के दौरान हमने ये देखा कि जो Digital Payment है ये बहुत ज़्यादा लोगों को कोविड 19 के संक्रमण से बचाने का काम किया है। कैसे काम किया है? दरअसल <clears throat> उस समय दो गज की दूरी, मास्क है ज़रूरी इत्यादि आप लोगों ने स्लोगन देखा होगा। न्यू नॉर्मल आप लोगों ने सुना होगा कि हम मास्क, सैनिटाइज़र और दो गज की दूरी इत्यादि हम लोग इस्तेमाल किए, इसे ही न्यू नॉर्मल कहा गया। तो न्यू नॉर्मल को ध्यान में रखते हुए कामकाज के दौरान पेमेंट भी करना है और जो नोट है एक हाथ से दूसरे हाथ तक, मतलब पता नहीं कितने हाथों से वो होकर के गुजर रहा है। ऐसी स्थिति में कामकाज को सुगम बनाने के साथ साथ सामाजिक दूरी को बनाए रखना, यानी कि सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन करने में यह काफ़ी ज़्यादा सहायक रहा है। आपको किसी के संपर्क में नहीं आना है, डिजिटली आप पेमेंट कर रहे हैं, वॉलेट से पेमेंट कर रहे हैं, मोबाइल नंबर के माध्यम से पेमेंट कर रहे हैं, तो ये बहुत ज़्यादा सहायक रहा है और कोविड 19 के प्रसार को रोकने में सहायक रहा है। यहाँ तक इनसे संबंधित बातों को आप देख रहे हैं। टोटल जो digital transaction है इंडिया में उसके बारे में बताया गया है। 2019-20 में कितना रहा है, यहाँ पर 2020-21 में आप बात करेंगे तो कितना रहा है। साथ ही यहाँ पर वॉल्यूम मिलियन में बताया गया है, साथ ही यहाँ पर देखें ये लाख में बताया गया है। तो दोनों को बताएगा, खास करके हमें ध्यान रखना है 2021-22 में। तो 2021-22 में जैसा कि आंकड़े के हिसाब से हम लोगों ने अभी बात किया था वो आप लोगों को दिखाई दे रहा है 8,840 करोड़। ठीक है, आगे बढ़ें, इसी से संबंधित और बातों को देख लें। डिजिटल भुगतान के लाभ क्या हैं? तो सबसे बड़ी बात यह है कि यह अधिक दक्ष है, यानी कि रियल टाइम में पेमेंट होता है। आपने कार्ड स्वाइप किया, आपने पेमेंट किया, तुरंत दूसरे व्यक्ति के अकाउंट में क्रेडिट हो गया, आपके अकाउंट से डेबिट हुआ और दूसरे व्यक्ति के अकाउंट में क्रेडिट हो गया। यहाँ पर गति के साथ साथ बचत प्रभावी है। अब आपको अगर एक कस्टमर के हिसाब से सोचिए, आपको बैंक में नहीं जाना है, बैंक में जाकर के बैंक की लंबी लाइन में नहीं लगना है, आपको सिर्फ अपने कार्ड से भुगतान करना है। अगर आपके अकाउंट में है तो आपके कार्ड से तुरंत भुगतान हो जाएगा। और यह बचत प्रभावी इसलिए है, न तो आपको बैंक जाना पड़ रहा है, जाने आने में जो खर्च लगता है आपका, बैंक का भी खर्च बच रहा है, आपका समय बच रहा है और तुरंत इसमें काम भी हो रहा है। तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि अधिक दक्ष है, गति के साथ ही मतलब तेजी के साथ इसमें हो रहा है, तुरंत रियल टाइम में हो रहा है और बचत प्रभावी है, मतलब आपका भी बचत हो रहा है और बैंकिंग सिस्टम का भी बचत हो रहा है, क्योंकि उन्हें अब एम्प्लॉय कम रखना पड़ रहा है, मतलब एक खाते से दूसरे खाते में हस्तांतरण के लिए। यहाँ पर देखिए आसान पहुँच है, सबकी पहुँच में है ये। एक ठेले पर भी आप देखेंगे वहाँ पर भी क्यूआर कोड लगा हुआ है और यहाँ तक कि कई कार्टून भी आप लोगों ने देखा होगा कि भिखारी तक, जिनको कहा जा रहा है भिखारी, वो तक कार्ड स्वाइप मशीन लेकर के टहल रहे हैं, है ना। तो इससे संबंधित बातों को आप लोगों ने देखा। यहाँ पर आसान पहुँच, जवाबदेह है, जवाबदेह क्यों है और पारदर्शी भी है, सुरक्षित भी है। सुरक्षित इसलिए है कि तुरंत भुगतान हो जा रहा है। कहीं जब तक आप अपना मोबाइल पिन किसी को शेयर नहीं करते, आपका मोबाइल अगर गुम भी हो जाता है तो भी आपके अकाउंट से पैसा जाने वाला नहीं है। हाँ, अगर आपका पिन किसी को पता है फिर उस स्थिति में हो सकता है। तो सुरक्षित है, पारदर्शी है कि आपने किस व्यक्ति को कितने रुपए, कितने पैसे में भुगतान किया। साथ ही साथ ये भी कहा गया है कि यह जवाबदेह है, आप तुरंत अपनी जवाबदेहिता सुनिश्चित कर सकते हैं, आप दिखा सकते हैं कि हाँ हमने पेमेंट यहाँ से कर दिया है, तुरंत आपके पास उसका प्रमाण भी है। तो इससे भ्रष्टाचार में भी कमी आ रही है। इसी के साथ आप ये देखेंगे कि मार्च 2019 डीबीटी यानी कि डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र के द्वारा 14 बिलियन यूएस डॉलर की बचत हुई है। यहाँ पर 2019 की बात की जा रही है, 2019 से लेकर के अभी तक का, का आंकड़ा देखा जाए तो ये काफ़ी ज़्यादा है। लगातार इसमें वृद्धि हो रही है और लगातार इसको लोग अडॉप्ट कर रहे हैं। अडॉप्ट करने की वजह से डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र अलग-अलग योजनाओं की बात कर रहे हैं। योजनाएँ जो सरकारी योजनाएँ हैं, इन सरकारी योजनाओं के माध्यम से सरकार, सरकारी योजनाओं में या के लिए सरकार सभी को हस्तांतरित करती है। जैसे किसान सम्मान निधि, किसानों को छः हज़ार रुपये वार्षिक दिया जा रहा है तीन समान किस्तों में। कोविड नाइन्टीन के दौरान भी ये सब कुछ चलता रहा क्योंकि ये जो डिजिटल प्रणाली है ये सुचारू रूप से काम करती रही और उस समय नोटबंदी के समय और देखेंगे और साथ ही साथ आप कोविड नाइन्टीन के दौरान देखेंगे तो इसका प्रचलन और ज़्यादा बढ़ा, लोगों ने इसको तेज़ी से अडॉप्ट किया। तो यहाँ पर कहा गया है कि न केवल इस क्षेत्र में बल्कि जैसे जैसे वित्तीय समावेशन बढ़ा है, वित्तीय समावेशन बढ़ने से ये डिजिटलीकरण भी बढ़ा है, मतलब Digital Payment का दायरा भी बढ़ा है और जो योजनाओं के माध्यम से लोगों को हस्तांतरित किया जाता है, लाभ का हस्तांतरण किया जाता है सरकार के द्वारा, उसमें बताया गया है कि 14 बिलियन यूएस डॉलर की बचत हुई है, क्योंकि अब जा करके और बैंक के माध्यम से न तो आप ले रहे हैं और ना ही बैंक के माध्यम से ऐसे लेन देन हो रहा है, ठीक है। डायरेक्ट आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र हो रहा है और अकाउंट से आप विड्रॉ कर सकते हैं या फिर डिजिटल माध्यम से आप पेमेंट कर सकते हैं जहां भी करना हो। इससे ये भी बताया गया है कि वित्तीय समावेशन बढ़ा है। वित्तीय समावेशन का मतलब क्या होता है? वित्तीय समावेशन का मतलब होता है कि बैंकिंग प्रचलित वित्तीय व्यवस्था तक आपकी पहुंच सुनिश्चित होना। और वित्तीय व्यवस्था का मतलब क्या है? केवल बैंक में अकाउंट होना ही वित्तीय समावेशन नहीं है। वहां पर मैंने कहा कि प्रचलित वित्तीय व्यवस्था, वित्तीय व्यवस्था में बहुत सारी चीज़ें शामिल होती हैं। उसमें एटीएम कार्ड, बैंक, और बैंक आप कहेंगे कि बैंक से ही एटीएम कार्ड भी संबंधित है, बिल्कुल संबंधित है। लेकिन इसमें एक महत्वपूर्ण बात है कि आप बैंक की बात कर रहे हैं, आप पोस्ट ऑफिस में आपका अकाउंट है आप उसकी बात कर रहे हैं, एलआईसी की बात कर रहे हैं, जीवन बीमा की बात कर रहे हैं, मतलब जितनी भी वित्तीय व्यवस्था है, वित्तीय व्यवस्था तक आपकी पहुँच सुनिश्चित हो पा रही है, उसको हम कह रहे हैं कि यह वित्तीय समावेशन है। केवल बैंक में अकाउंट होना या खुल जाना या खुलवा लेना वित्तीय समावेशन नहीं है, पूरी वित्तीय व्यवस्था तक आपकी पहुंच होना ये वित्तीय समावेशन है। तो वित्तीय समावेशन के क्षेत्र में जनधन अकाउंट जो खोला गया अपने आप में महत्वपूर्ण है। जैसे जैसे ये दायरा बढ़ा है वैसे वैसे लोग जो Digital Payment है उसके क्षेत्र में भी आगे बढ़े हैं और उसको अडॉप्ट भी किए हैं। तो इसकी वजह से क्या हुआ है, डिजिटल भुगतान के साथ, डिजिटल भुगतान से लाभ ये हुआ है कि डिजिटल सॉरी वित्तीय समावेशन बढ़ा है। महिलाओं की आर्थिक भागीदारी बढ़ी है। जैसे जैसे खाता खुला है और जनधन अकाउंट खुला है, महिलाओं ने बचत करना और ज़्यादा शुरू कर दिया है। और महिलाओं की आर्थिक भागीदारी इसलिए बढ़ी है क्योंकि वो बचत को अब ऐसे व्यक्ति को नहीं दे रही हैं और दे भी नहीं पा रही हैं जो व्यक्ति रोज़ शाम को नमकीन खाने में सक्षम है, नमकीन खाने के लिए अपनी पत्नी को प्रताड़ित करता है। तो यहाँ पर जब आपके अकाउंट में है तो अकाउंट में जाना और जा कर के वहाँ से निकालना या फिर डिजिटली पेमेंट करना थोड़ा मुश्किल है। इस संदर्भ में जब मैं बात कर रहा हूँ तो मैं इस संदर्भ की बात कर रहा हूँ। यहाँ पर देखें, ये लगातार बताया गया है कि अगस्त 2022 तक ये स्थिति रही है, ये भुगतान की स्थिति रही है और लगातार इसमें यूपीआई ट्रांजैक्शन में वृद्धि हुई है। साथ ही साथ यहाँ पर और कुछ बातें कर लें, इसको लेकर के चिंताएं क्या है। चिंताएं ये हैं कि अभी भी देश में वित्तीय साक्षरता नहीं है। साक्षरता नहीं है तो इसको अपनाने को लेकर के अभी भी लोग डरते हैं कि हमारा अकाउंट कहीं हैक ना हो जाए, हमारा अकाउंट कहीं फ्रीज ना हो जाए, या अकाउंट को लेकर के अन्य सारी जो चिंताएं हैं जो अमूमन लोगों को होती है कि कहीं से हो सकता है कि मेरे अकाउंट से सारे पैसे ख़त्म हो जाए, सारे पैसे कोई चुरा ले, इत्यादि इत्यादि।
क्योंकि वित्तीय साक्षरता की कमी है। लोग कैसे उसको ऑपरेट करेंगे अभी भी उसको लेकर के एक चिंता है। सुरक्षा को लेकर के चिंता तो है ही, कैसे ऑपरेट करेंगे, जो बुजुर्ग लोग हैं वो इस बात को लेकर के सबसे ज़्यादा असहज हैं। दूसरी बात, डिजिटल भुगतान की अवसंरचना में कमी। आप देखेंगे ग्रामीण क्षेत्रों में आज भी बैंकिंग व्यवस्था की कमी है। बैंकिंग व्यवस्था, साथ ही साथ उनके पास अगर मोबाइल है तो इंटरनेट नहीं है, इंटरनेट है तो फिर आप वहाँ पर देखेंगे कि आप इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई नहीं है। ये सब सारी चीज़ें जो डिजिटल भुगतान की अवसंरचना है उसमें कमी देखने को मिल रही है, उसकी वजह से इसको अडॉप्ट करने में उतनी तेज़ी नहीं आ रही है, उतनी वृद्धि नहीं हो रही है जितनी की होनी चाहिए। वित्तीय साक्षरता को बढ़ाने के लिए सरकार ने क्या-क्या कदम उठाए हैं, अब यहाँ पर ध्यान ये रखना है कि हमने ये देख लिया कि डिजिटल साक्षरता नहीं है, वित्तीय साक्षरता नहीं है, तो उससे संबंधित डीजी शाला, डीजी शाला की बात की जा रही है। डीडी फ्री डिश पर डिजिटल भुगतान के लिए एक शैक्षणिक टीवी चैनल है, वहाँ पर इससे संबंधित लगभग सभी बातें बताई जाती हैं, लोगों को अवेयर करने की कोशिश की जाती है कि आप इस तरीके से आप digital payment के क्षेत्र में आगे बढ़ सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर और बात करें, ग्रामीण भारत के लिए डिजिटल वित्त सामान्य सेवा केंद्र, जिसे कॉमन कॉमन सर्विस सेंटर आप कहते हैं, सीएससी के माध्यम से जागरूकता फैलाया जा रहा है। लगातार लोगों को बताया जा रहा है कि आप इसे ऐसे अडॉप्ट कर सकते हैं, ऐसे इसे ऑपरेट कर सकते हैं, इत्यादि इत्यादि। तो ये आ, काम किया जा रहा है जिसके माध्यम से जो वित्तीय साक्षरता है न केवल वो बढ़ रहा है बल्कि लोग डिजिटल भुगतान की तरफ भी आगे बढ़ रहे हैं। यहाँ पर Bharat interface for money unified payment interface, यहाँ पर भीम के बारे में और यूपीआई के बारे में, दोनों के बारे में बताया जा रहा है। यहाँ पर देखें यूपीआई यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस, ठीक है, और भारत इंटरफेस फॉर मनी, ठीक, दोनों के बारे में बताया गया है। इसका विकास किसके द्वारा किया गया है, तो देखिए राष्ट्रीय भुगतान निगम एनपीसीआई द्वारा इसका विकास किया गया है। साथ ही साथ mobile phone के माध्यम से तेज, सुरक्षित, भरोसेमंद कैशलेस भुगतान को सक्षम बनाने का एक पहल है ये, किसके द्वारा, तो एनपीसीआई के द्वारा। साथ ही साथ ये भी ध्यान रखेंगे कि यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस यूपीआई पर आधारित है, यूपीआई के माध्यम से ये काम किया जा रहा है। जब हम यूपीआई की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर देखिए unified payment interface, unified payment interface यह रियल टाइम में पेमेंट करने में सक्षम है। जैसे ही आपने भुगतान करने के लिए प्रोसेस किया, आपके इसी यूपीआई पे, एक यूपीआई पे, आपके एक वॉलेट पे लगभग आपके पास जितने खाते हैं उन सभी खातों को जोड़ने का ये काम करता है। और जैसे ही आपने इसे इनिशिएट किया, इनिशिएट करने के बाद तुरंत डेटा लेने के बाद ये दूसरे यूपीआई खाते में ट्रांसफ़र करने में सक्षम है या फिर हस्तांतरण करने में सक्षम है, मनी को ट्रांसफ़र करने में सक्षम है। तो यहाँ तक इससे संबंधित बातों को हम लोगों ने देख लिया। यूनिफाइड पेमेंट सिस्टम के इंटरफेस के बारे में बात करें तो एक त्वरित रियल टाइम भुगतान प्रणाली है, जैसा कि अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया। उपयोगकर्ताओं को बैंक खाते का विवरण दूसरे व्यक्ति से बिना साझा किए, अगर मुझे आपको पेमेंट करना है तो सिर्फ मुझे आपका यूपीआई नंबर चाहिए, यूपीआई नंबर मिल जाए या क्यूआर कोड चाहिए और उसी के माध्यम से तुरंत मैं आपको भुगतान कर सकता हूँ। मुझे आपकी डिटेल, अन्य डिटेल की आवश्यकता नहीं है, ना तो आपके बैंक अकाउंट की आवश्यकता है और न ही कुछ और उसे संबंधित नाम क्या है इत्यादि इत्यादि, किसी चीज़ की आवश्यकता नहीं है। बताए बिना अन्य बैंक खाते से वास्तविक समय के आधार पर धन हस्तांतरित करने की अनुमति देता है। और इसी से संबंधित थोड़ी देर पहले हम लोगों ने बात किया कि आप जैसे ही इनिशिएट करते हैं आपके अकाउंट से डिडक्ट हो जाता है और दूसरे अकाउंट में जाकर के क्रेडिट हो जाता है। आपको सिर्फ यूपीआई नंबर चाहिए। भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम अर्थात एनपीसीआई के बारे में बात कर लेते हैं कि ये क्या है। अभी हम लोगों ने समझा, इसके बारे में पढ़ा, इसका इसने विकास किया है। भारत में खुदरा भुगतान और निपटान प्रणाली के संचालन के लिए एक छत्र संगठन है, अर्थात एक अम्ब्रेला संगठन आप कहते हैं। अम्ब्रेला का मतलब, अम्ब्रेला आपने देखा होगा, एक अम्ब्रेला में हो सकता है कि दो तीन लोग एक साथ आ जाएं, ठीक है, अगर बरसात हो रही हो और सभी सहमत हो तो अम्ब्रेला टर्म का मतलब होता है कि एक ही आ, आ, उस आ, संकल्पना के नीचे बहुत सारी बातें शामिल होती हैं, एक ही शब्द में बहुत सारी बातें शामिल होती हैं। तो यह क्या है? भारत में खुदरा भुगतान और निपटान प्रणाली के संचालन के लिए एक छत्र संगठन है। ये बहुत सारे काम करता है। इससे संबंधित यहाँ पर क्या कहा गया है, भुगतान और निपटान प्रणाली अधिनियम 2007 के प्रावधानों के तहत इसका गठन किया गया है। साथ ही साथ रिजर्व बैंक है और भारतीय बैंक संघ है, इन दोनों की ये पहल है। अब इससे संबंधित एक और महत्वपूर्ण बात ये है कि इसका जो गठन किया गया है ये किसके तहत, किस अधिनियम के तहत किया गया है। एक तो हम लोगों ने भुगतान और निपटान प्रणाली के प्रावधानों के तहत गठित है, लेकिन यहाँ पर यह भी ध्यान रखना है कि कंपनी अधिनियम 1956, अब जो 2013 का कंपनी अधिनियम है, कंपनी अधिनियम 2013 की धारा 8 की धारा 25 के प्रावधानों के तहत यह क्या है, नॉट फॉर प्रॉफिट कंपनी है, ठीक है, मतलब ये प्रॉफिट के लिए काम नहीं करती है। इसके उद्देश्यों के बारे में बात करें तो भारत के संपूर्ण बैंकिंग प्रणाली को भौतिक और इलेक्ट्रॉनिक भुगतान निपटान प्रणाली के लिए बुनियादी ढांचा प्रदान करता है। बुनियादी ढांचा प्रदान करने का मतलब ये है कि एक बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर के माध्यम से ये उसे बढ़ावा देने का काम करता है। यहाँ पर यही कहा गया है कि भौतिक और इलेक्ट्रॉनिक जो निपटान है प्रणाली के लिए बुनियादी ढांचा प्रदान करने का काम करता है कौन, एनपीसीआई, ठीक है।
इसके अलावा यहाँ पर देखें, रुपे कार्ड के बारे में हम लोगों ने चर्चा किया था, तो रुपे कार्ड के बारे में बात कर लेते हैं। स्वदेशी घरेलू डेबिट और क्रेडिट कार्ड भुगतान ये नेटवर्क है। यहाँ पर यह भी ध्यान रखना है कि रुपया और भुगतान मतलब पे, दोनों शब्दों को मिलाकर के रुपे कार्ड बना है और रुपे कार्ड आपके बैंक के द्वारा जो एटीएम कार्ड जारी किया जाता है उस पर लिखा रहता है कि यह रुपे कार्ड है। ठीक है, आपने देखा होगा डेबिट क्रेडिट इत्यादि उस पर रुपे कार्ड लिखा रहता है। यहाँ पर देखें, यह केवल भारत में नहीं बल्कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी सेवाएं ये उपलब्ध करा रहा है। कहाँ कहाँ पर, तो सिंगापुर में इसके माध्यम से आप भुगतान कर सकते हैं, भूटान में कर सकते हैं, यूएई में कर सकते हैं, बहरीन में कर सकते हैं, सऊदी अरब में लेन देन कर सकते हैं इसके माध्यम से, इसका उपयोग करके। तो इससे संबंधित लगभग सभी बातों को हम लोगों ने समझा। इसके अलावा यहाँ पर इसी से संबंधित लगभग यहाँ आप, हाँ ये देख लें, यहाँ रुपये, रुपया और पे अर्थात भुगतान दोनों का सम्मिलित रूप है, यहाँ पर फोटो के माध्यम से भी दिखाया गया है। तो इससे संबंधित हम लोगों ने बातें समझी और क्या कुछ इसका लाभ है, सरकार ने क्या किया है बजट 2023-24 में और हमारे एग्जाम को ध्यान में रखते हुए यह क्यों ज़रूरी है। तो आज के सेशन में मेरे साथ इतना ही। Thank you, thank you for watching.